Hello dear students, how are you all? आप सभी खुश हैं ये मुझे पता है, और आप सबको बहुत इंटरेस्ट आ रहा है बीज की स्टोरी जानने में, राइट? मज़ा आ रहा है ना? बीज क्या है, कैसी है, क्या करती है, और साथ ही बैक एक्सरसाइज सॉल्व करने में भी। सो, हमने क्या कर लिया था? वेल, हम पेज नंबर 59 तक कंप्लीट कर चुके थे और आज बारी आती है ग्रामर इन यूज़ की। सो, आज हम ग्रामर इन यूज़ करेंगे, जहाँ पर begin each sentence with we, जहाँ पर हमको क्या करना है, बिगिन करना। बिगिन मीन्स शुरुआत करना है। ईच सेंटेंस, हर एक सेंटेंस विथ वी। तो शुरू करते हैं। ओके, आई लव फ्लावर्स, मैं फूलों से प्यार करती हूँ या प्यार करता हूँ। वैसे ये तो बी के बारे में है, तो बी तो ज़्यादातर करती है, राइट? तो जो बी है वो फूलों से प्यार करती है। अब अब हमको क्या करना है कि वी से शुरू करना है सेंटेंस को, और हमको एग्जाम्पल में उन्होंने सॉल्व करके भी दिया है। कैसे किया है? आई को चेंज करके वी लिख दिया और लव फ्लावर्स मतलब हम फूलों को फूलों से प्यार करते हैं। आई मतलब मैं और वी मतलब हम। आई मतलब एक और वी मतलब एक से ज़्यादा, राइट? सो हम फूलों से प्यार करते हैं। सेकंड है आई हैव अ स्टिंग, मेरे पास एक डंक है। We have stings. अब यहाँ पर हमने क्या चेंज किया? हमने वी तो चेंज किया ही, लेकिन साथ में हमने वन स्टिंग को ढेर सारे स्टिंग्स कर दिए। क्यों कर दिए? वो इसलिए कर दिए क्योंकि एक मैं हूँ तो मेरे पास एक डंक है, लेकिन जब मेरे से बहुत ज़्यादा सारे लोग हो जाएंगे तो उन सबके पास भी तो डंक होंगे, तो इसलिए स्टिंग्स। ठीक है, वी हैव स्टिंग्स। थर्ड क्या है? I am a honey bee, मैं एक मधुमक्खी हूँ। वी आर हनी बीज, हम मधुमक्खियाँ हैं। तो हमने आई को वी में और हनी बी को हनी बीज में चेंज कर दिया। हमने सिंगुलर प्लूरल पढ़ा है ना ग्रामर की बुक में? Yes. I make honey for you, मैं आपके लिए हनी बनाती हूँ, शहद बनाती हूँ। We make honey for you. अब यहाँ पर हमने कुछ और चेंज नहीं किया, हमने सिर्फ आई को वी में चेंज कर दिया और यहाँ पर हमारी एक्सरसाइज भी कंप्लीट हो गई।
It was so easy right हमने सिर्फ क्या किया? आई को वी में चेंज किया और जहाँ जहाँ पर कुछ ऐसी चीज़ें थी जैसे ए स्टिंग को हमने स्टिंग्स कर दिया, ए हनी बी को हमने हनी बीज कर दिया, है ना? तो यहाँ पर हमने फोर सेंटेंसेस को वी से लिखना शुरू किया और सीखा कि कैसे करते हैं। ओके, नाउ सेकेंड एक्सरसाइज क्या है? Begin each sentence with they. अभी तक हम क्या कर रहे थे? अभी हम वी से शुरू कर रहे थे, अब हमको कहाँ से बिगिन करना है? दे से बिगिन करना है। ओके, तो हमारा पहला सेंटेंस है he is very fat. He मतलब वह जो एक लड़का है, क्योंकि ही है मतलब लड़का है, तो वह मोटा है, बहुत मोटा है। वेरी फैट मीन्स बहुत मोटा है। अब हमको ही को चेंज करना है किसमें? दे में। तो हम क्या करेंगे? ही को चेंज किया दे पर, फिर इज को चेंज करके हम आर लिखेंगे, क्योंकि दे के साथ इज नहीं लगता, दे के साथ आर लगता है। दे आर वेरी फैट, वे बहुत मोटे हैं। नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है he is always idle. He is always idle मतलब वो हमेशा बैठे रहते हैं, बैठा रहता है या कुछ नहीं करता है। ही को चेंज किया दे में और दे के साथ क्या लगेगा हमेशा? आर। देखो ऊपर भी लगा था वैसे ही यहाँ पर भी। They are always idle, they are always idle, वे कुछ नहीं करते, हमेशा खाली बैठे रहते हैं। He works very hard, he works very hard. He को चेंज करेंगे दे में और वर्क्स को वर्क में चेंज करेंगे, वर्क्स को वर्क में चेंज करेंगे। ओके, ये एक रूल है जो हम ग्रामर की बुक में पढ़ेंगे। ओके, वर्क्स को वर्क में चेंज करके very hard. He works very hard, they work very hard. He work very works very hard मतलब वह बहुत कड़ी मेहनत करता है। दे वर्क वेरी हार्ड मतलब वे बहुत कड़ी मेहनत करते हैं, राइट? हम्म, अभी नेक्स्ट क्या है? He does nothing all day. He does मतलब वह करता है, नथिंग कुछ भी नहीं, ऑल डे सारा दिन, वो सारा दिन कुछ नहीं करता है। दे डू, डज को यहाँ पर चेंज करके हम डू लिखेंगे, नथिंग ऑल डे।
They do nothing all day वे सारा दिन कुछ नहीं करते हैं। अब यहाँ पर रूल ये है कि ही जो एक सिंगुलर है, उसके साथ एक्शन वर्ड प्लूरल लगता है और दे जो प्लूरल वर्ड है, उसके साथ एक्शन वर्ड सिंगुलर लगता है। वैसे ही he singular action word does plural, they plural action word do singular. Okay, so ये रूल हम ग्रामर में पढ़ेंगे। अभी हमको सिर्फ याद रखना है ताकि ग्रामर में जब हम पढ़ेंगे तो हमको और अच्छी तरह से लर्न हो जाएगा। ओके डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमारा पेज नंबर 60 कंप्लीट होता है। आगे की एक्सरसाइज के लिए हम चलेंगे पेज नंबर 61 में, लेकिन वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Okay dear students, bye bye.